हेलो एवरीवन, आप सबका wangxian Bubble में फिर से एक बार बहुत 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 स्वागत है। हमारी नई स्टोरी prisoner के पार्ट टू को शुरू करते हैं। कल मुझे एक कमेंट आया था कि मुझे कहानी शुरू करने से पहले सभी कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन देना चाहिए, तो मैंने भी ये बात सही समझी, इसलिए मैं हमारे सभी कैरेक्टर्स के नाम और उनकी विशेषताएं पहले स्पष्ट करती हूँ। पहले पार्ट में आपने देखा ही होगा कि वांगजी वुशियान का prisoner बनता है, इसीलिए इस कहानी का नाम prisoner रखा गया है। ये पहले एक वन शॉट थी। वन शॉट मतलब एक ही चैप्टर में ख़त्म होने वाली कहानी थी, लेकिन ये कहानी सभी लोगों को इतनी पसंद आई कि इसकी लेखिका इसे आगे भी लिखती रही, जिससे इसके ग्यारह चैप्टर बन गए। ये तो हुई कहानी की बात। अब आते हैं हमारे कैरेक्टर्स पे। ये है जियांग वुशियान। ये हमेशा की तरह वी वुशियान नहीं है जिसे जियांग ने पाला था, बल्कि इस कहानी में ये जियांग फैमिली का बड़ा बेटा है और युवराज भी, जो राजा फेंगमियान के बाद राजगद्दी संभालेगा। वुशियान वैसे तो बहुत नटखट है और उसे गपशप लड़ाना बहुत पसंद है, लेकिन अगर बात उसके राज्य की आती है तो वो एक महान सेनानी में तब्दील हो जाता है। युद्ध कला के साथ साथ वो राजपाट में भी अच्छा है, साथ ही हाजिर जवाब भी है। वुशियान के पास हर सवाल का सटीक जवाब तो होता ही है, लेकिन उसकी एक कमज़ोरी है, उसका शर्म से दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है। इससे वुशियान पर तो कोई असर नहीं होता, लेकिन उसके आसपास के लोगों का जीना मुश्किल हो जाता है, जैसे कि लानचिरेन और कई बार चंगचा भी। हमारे दूसरे कैरेक्टर का नाम है राजकुमार लावांग जी। ये गुसु के ट्विन जेड्स में से छोटे भाई हैं। खूबसूरती और लड़ाई दोनों में इनका कोई तोड़ नहीं। साथ ही औषधि विज्ञान में भी महारत हासिल है, जिसके बारे में हम आगे के चैप्टर्स में जानेंगे। वैसे तो वांगजी को वुशियान से पहली नज़र में ही प्यार हो गया। उसकी चतुराई और पराक्रम देखकर वांगजी उसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखने लगा, लेकिन वुशियान की हरकतें देखकर वांगजी हर बार खुद को कैसे संभालता है ये बस वांगजी ही जानता है। ये है लान सिचेन, यानी गुसु के युवराज और वांगजी के बड़े भाई। वैसे तो इस कहानी में इनका ज़्यादा रोल नहीं है, लेकिन जितना भी है बाय गॉड सुनकर मज़ा आ जाता है। ये लान चिरेन है। अभी के लिए ये गुसु के अधिपति है, लेकिन इन्होंने शादी नहीं की, इसकी वजह से इनका वारिस इनके भतीजों को माना जाता है। इनके भतीजे इनका गुरूर हैं। वैसे तो जियांग सेनापति वुशियान की इज्जत करते हैं, लेकिन वांगजी के मामले में वो पानी कम चाय है, ऐसा इन्हें लगता है। अब आते हैं जियांग परिवार पर। ये है जियांग के छोटे राजकुमार जियांग चेंग, जिन्हें हर बार वुशियान की वजह से शर्म से सर झुकाना पड़ता है। ये शर्म अपने आप में ही गुस्से में बदल जाती है। ये अपने बड़े भाई और परिवार से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं।
ये है युनमेंग के अधिपति जियांग फेंगमियान। ये स्वभाव से बड़े ही शांत राजा है। अपने बच्चों की शरारतों को भी ये अपनी सूझबूझ से संभाल लेते हैं। अब विरोधी दल को समझ लेते हैं। ये है वेंशु, जिसे वांगजी बहुत पसंद है, या फिर यूँ कहें कि वांगजी को पीड़ा देना बहुत पसंद है। ये वेन के युवराज हैं। दूसरे है वेन के दूसरे राजकुमार वेन चाओ। ये अपने बड़े भाई से रत्ती भर भी कम नहीं है। तीसरे है वेन जूलियो, ये भी बिल्कुल सेम ही है। अब कहानी के तीसरे आयाम की तरफ चलते हैं। ये है निये परिवार, जिनके मुखिया है निये मिंगजे। ये युनमेंग से संधि तो करना चाहते हैं, लेकिन इनके दिमाग में अलग ही खिचड़ी पक रही है। ये निये होयसांग है और ये निये यांगजी। इनके बारे में हम आने वाले चैप्टर्स में जानेंगे। निये परिवार की तरह जिन परिवार भी युनमेंग से संधि करना चाहता है, लेकिन जिन परिवार तो निये परिवार से भी गया गुजरा है, जिसके मुखिया है जिन गोंगशाओ, जिनके कई सारी औलादों में से एक औलाद है जिन गोंगयाओ और दूसरी जिन झूशी। इनके बारे में भी हम विस्तार से बाद में जानेंगे। वुशियान के करीबी दोस्तों में मेंगजी आती है, जो जियांग की वैद्य भी है, और दूसरा है वेननिंग। ये वुशियान के भरोसेमंद लोगों में से एक है। साथ ही कुछ साइड कैरेक्टर्स भी है, जैसे जिंगी, सोंगलान और शाओशिंगचेन। और साथ ही इनका एक छोटा बेटा भी है, जो कहानी का सबसे बड़ा प्लॉट ट्विस्ट है। इनके राज्य, राजधानी और राजमहल की बातें तो आप अनटेम्ड से ही जानते होंगे, लेकिन आप अगर इसके बारे में फिर से जानना चाहते हैं तो मैं इसके बारे में भी डिटेल में वीडियो बनाऊंगी। अभी ये इंट्रो बहुत लंबा हो रहा है तो इसे बस करते हैं और अपनी कहानी की तरफ मुड़ते हैं। कल के पार्ट में हमने देखा था कि वेन से पहले जियांग ही गुसु पर आक्रमण करते हैं और वांगजी को बंदी बनाते हैं। वांगजी ने अपनी आंखें खोली। वो धीरे धीरे होश में आ रहा था। पहले तो उसे समझ में नहीं आया कि वो कहाँ पर है, पर धीरे धीरे उसकी याददाश्त पूरी तरह से वापस आ गई। उसे याद आया कि जियांग ने उस पर और उसके शिष्यों पर हमला किया था और अब वो उनका कैदी था। लेकिन जिस कमरे में उसे रखा गया था उसे देखकर ये तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये कोई कारावास है। असल में वांगजी के पहनावे से ही पता चल रहा था कि वो लान परिवार का कोई मुख्य सदस्य है, जिसकी वजह से जियांग वुशिया ने जियांग वैद्य को उसका खास ख्याल रखने के लिए कहा था। वांगजी जब पूरी तरह से होश में आया तब उसे पता चला कि उसका चेहरा अब ढका हुआ नहीं है। लान परिवार काफ़ी पुराने ख्यालों के थे, इसलिए उनका यह मानना था कि उनका चेहरा कभी भी दुश्मन को दिखना नहीं चाहिए। और वांगजी अपने क्लान के नियमों का कुछ ज़्यादा ही सख्ती से पालन करता था। वांगजी ने अपने पेट पर एक गहरा घाव महसूस किया।
वो खुद का इलाज करना बहुत ही अच्छे से जानता था। वांगजी पद्मासन में बैठ गया और अपना ध्यान केंद्रित करने लगा। उसने अपने दोनों हाथों को एक साथ जोड़ लिया। अपना बायां हाथ नीचे और दायां हाथ ऊपर करके दोनों की तीन उंगलियां मुड़ी हुई और दो उंगलियां सीधी रख के उसने एक गोला बनाया। उस गोले में से नीली रोशनी निकलने लगी। वांगजी ने अपने शरीर से उसमें ऊर्जा प्रवाहित करते हुए उसे उतना बड़ा बनाया जितनी उसकी ज़रूरत थी। अब वो उस गोले को अपने घाव के पास ले गया। उसका घाव उस गोले की ऊर्जा को सोखने लगा। अपने शरीर से काफ़ी सारी ऊर्जा एकत्रित करने की वजह से अब वांगजी के माथे पर पसीना आने लगा था, लेकिन फिर भी वो अपनी ऊर्जा तब तक प्रवाहित करता रहा जब तक उसका घाव पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ। अब उसके घाव का निशान तक नहीं दिख रहा था। वांगजी ने फिर से अपना चेहरा ढक लिया। तभी उस कमरे में मेंगझी चली आई। मेंगझी जो कि जियांग की वैद्य थी। वुशियान के आदेशानुसार वो वांगजी का इलाज करने के लिए आई थी, लेकिन उसने कमरे में आकर देखा कि वांगजी खिड़की के पास खड़ा है। गुसु के वैद्य ज्ञान के बारे में उसने सुना तो बहुत था, लेकिन आज देख भी लिया। वांगजी का परियों से भी खूबसूरत चेहरा फिर से नकाब के पीछे देखकर जी को ऐसा लगा कि वांगजी का नकाब हटाकर उसने कोई गलती की है। उसने वांगजी को झूशिया मतलब प्रणाम करते हुए कहा, लानर गोंजा, मैं जियांग परिवार की वैद्य मेंगझी हूँ। मुझे सेनापति जियांग वुशियान द्वारा आपका इलाज करने के आदेश मिले हैं, तो क्या मैं आपके घाव की चिकित्सा कर सकती हूँ? वांगजी ने हाँ में सर हिलाया। वो जानता था कि वो एक कैदी है और कैदी की कोई इच्छा नहीं होती। इस वैद्य ने उसकी इजाज़त तो मांगी थी, लेकिन अगर वो ना कहता तो बाकी बंधकों पर इसका असर होता। वैसे भी जियांग वुशियान की आज्ञा का उल्लंघन कौन करता। जी ने जब वांगजी का घाव देखा तो उसे देखकर वो दंग रह गई, क्योंकि वांगजी के न सिर्फ घाव ठीक हुए थे, उसके निशान तक मिट चुके थे। इतने बेहतरीन इलाज की विद्या तो जी के पास भी नहीं थी। गुसु के अनुयायी से इतनी तो उम्मीद की जा सकती थी। वेन राज्य ऐसे ही गुसु के पीछे नहीं पड़ा हुआ था। जी अपने अचरज को छुपाते हुए सामान्य चेहरा रखकर बोली, लानर गोंजा, आपके घाव तो बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। हमारे सेनापति आपके साथ चाय पीने की इच्छा रखते हैं, चलिए मैं आपको ले चलती हूँ। जी ने दरवाज़ा खोलते हुए वांगजी को अपने पीछे आने का इशारा किया। वांगजी भी यही चाहता था। वो वुशियान से मिलकर गुसु पर आक्रमण की वजह जानना चाहता था, साथ ही उसके शिष्यों के बारे में भी जानना चाहता था। इसलिए बिना देर किए वो जी के पीछे पीछे चलने लगा। जियांग वुशियान जंगचा और वेनिंग से बातें कर रहा था।
पिछले दो दिनों में जियांग सेना ने पूरी पहाड़ी की खाक छान मारी थी, लेकिन उन्हें गुसु की पहाड़ी पर कहीं पर भी गुफा का अता पता नहीं मिला था। वो जानता था कि गुसु के छात्र खाने पीने की सुविधा का कोई इंतज़ाम नहीं कर सके थे। अगर वो गुफा से बाहर नहीं निकलते हैं तो वो भूखे मर जाएंगे, लेकिन बाहर वेंस का खतरा था, इसलिए वो वेंस से पहले जाकर उन छात्रों को बचाना चाहता था। साथ ही वो इस बात से भी परेशान था कि वेन परिवार के दो सदस्य भाग चुके हैं और वो कहीं पर भी नहीं मिल रहे हैं। वो तो बस यही आशा कर रहा था कि वो कहीं वेन के हाथ ना लगे हो। कम से कम एक लान सदस्य तो उसके हाथ लगा, जिसकी वजह से अब वो बाकी के लान सदस्यों के बारे में जान सकता है। वुशियान ने अपना सेनापति का भेष बदलकर आम कपड़े पहन लिए और वो चाय बनाते हुए जी और उसके कैदी का इंतज़ार करने लगा। वेनिंग और जंगचा भी अपने कपड़े बदलकर वहाँ पर पहुँच गए। तभी उन्हें दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनाई दी। आज के लिए बस इतना ही। आपसे कल मिलती हूँ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कीजिए। इस तरह की और कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और wangxian Bubble में खुश रहिए। Thank you.